अर्यांत्रित होकर पल्टा टेंपो टेंपो सवार चाल लोग होए खायल राजगीर ठाना में बैठक आयोजन अगामी सरसुती पूजा को लेक अद्की गई बैठक सीम नितीश का जाती अधारित करना पर रियक्शन बिहार के विश्यस राज़तलाने के लिए करहें प्रयास क्रामीनों इस जमीन को कबजा लेकर जमकर हंगामा क्या सदर डियस्पी पल्लग के कमभी राद मैला की खाई में गिने से ओई मौत बन विभाग के अधिकारियों पल्लग के हर्द्या के आरोप नमश्कार आप देख रहें प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ नननी यादव वक्त हो चुका है बिहार के खबरों कारू करते हैं खबर की ओर खबर नालंदा से है जहां राजगीर ठाना परिसर में आगामी सरस्वती पूजा को लेकर शांती बोड कराने है तू सरस्वती पूजा समीती राजगीर ठाना में शांती समीतियों सदस्यों और डीजे संचालक के साथ शांती समीति की बैठक की गई जिसमें सरस्वती पूजा का लाइसेंस लेकर जुलूस निकालने और डीजी नहीं बजाने का निर्देश दिया गया है और सांती शमीती के सदस्यों के द्वारा पानी वाले तलाब हसनपूर में ही वसरजन करने को कहा गया है महीं बैठक में अनुमंडल पदाधीकारी, अनुमंडल पुलिस पदाधीकारी और थाना द्यक्ष मोहमद मुस्ता के द्वारा शांतेपूर तरीके से सरकारी नियमों का पालन करते हुए सरकारी नियमों से मानने का अर्देश भी दिया गया है नालंदा जिला के अंदरगत रहवी प्रखंड में सामाधान यात्रा विकास कारियों का नरक्षड करने के लिए बाद में नगर निगम इंट्रिगेटिड कमांड एंड कंट्रोल सेंटर का उद्खाटन किया गया बदादे सुप्रीम कोट ने सरकार के पक्ष में फैसला दिया और उन्होंने कहा कि जातिया धारित गणना सबके पक्ष में है एक एक चीज की गणना होनी है और साथी उन्होंने ये भी कहा कि बिहार को विशेस राज का दरजा दिलाने के प्रयास करते रहेंगे वहीं से हमने तेश समाधान यात्रा कोले का एक दिवसी दौरे पर नालंदा जिली में हैं तो तो अच्छी बात है और लोगों से भी बाचीत हुआ और उसकी अलावे सब कुछ हो रहा है अब यहां पर जो देख जिजे कितना अच्छा से सब कुछ कर दिया पदादे किसी अमनितिश ने आज नालंदा जिली में दौरा किया है जहां उन्होंने जाते जनगर्णा को लेकर कहा कि बिहार को अललगातार राज का विशेज दर्जा दिलाने के लिए प्रियास किया जा रहा है इस पर उनों ने कहा कि विहार को विशी राजित विहार शरीफ के गढ़ पर लोशपा संसती बोर्ट के जलादक्ष रजनीश कुमार सिंग ने आवासी परिसर में चल रहे श्रीमत भागवत सब्ता ज्यान यग के छटे दिन द्वारिका दिश और रुकमणी विवा की छांकी बनाई गई जिसमें विदिदत रजनीश कुमार सिंग और उनकी धन्पत्नी निधी सिंग ने रुकमणी के माता पिता की भूमिका अदक करनादान किया इस उसर पर पंजाब से आये कलाकारों द्वारा श्रीकृष्ण ने लिरा की गई जहांक्या भी प्रदश्चत किये गए जिसमें श्रधालू भक्ती रस में डूबे गए इस मौके पर कथा व्यास श्री गोविन मृदुल महराजी द्वारा कथा वाशन के दौरा भगवान श्रीकृष्ण के जीवन के बारे में वृतरान त्रूप से जानकारी दी। ईज दी चारवर्ण आस्रम होते हैं एक ब्रमचरज द्वानपरस्ट आस्रम् गरस्ट आस्रम ऑसन्यास्रम आलोर समय्साइट लेकिन स्रिष्ट आशरव ह件 ँकता में प्रवैस्ट स्रावा दन्यों ग्रस्त आशरवा दन्य है ग्रसता स्रम के लिए जैसे किमार ब्यहर सरीव रभी कि इस राजी भू किमार शींग जी निरी इन्हों ने अपने जरस्त जीवन को धन बना लिया इतना धर्म का परचार किया कि आज पूरी पबले गिन से गदगर है और प्रसंद नोकर के कहती ही वहिया ऐसे काम आपनों कराते रहें और हमें आसा है कि ऐसे कार्य कराते ही रहेंगे जनता को धार में कार्य कराते रहेंगे नालंदा की मधनीशेद की टीम ने पिछले 24 घंटे में कार्यवाई करते हुए कुल 49 लोगों को ग्राफतार करने में सफलता हासिल की है जिनमें 22 थंदिबाच और 17 दारुबाच शामिल है नालंदा मधनीशेद विभाग के रिक्षक राम नरेश महतो ने बताया कि मोख्याले के आदिश पर पिछले 24 घंटे में जले भर में दजनो ठीकानों पर छापे मारी की गई जहां से कुल 49 लोगों को ग्राफतार किया गया है जिनमें से 22 थंदिबाच और 17 शराबी पकड़े गए धंदिबाजों के पास से 55 लीटर चुलाई शराब भी बरामत की गई है वहीं मौके पर सैक्रो लीटर छोबा को नश्ट कर शराब बनाने का उपकरण भी बरामत किया गया है मोख्यमंत्री नितीश कुमान ने समधान यात्र के दोरान नालंदा के रहुई प्रकन में आगमन के दोरान ग्रामिडों के जमीन कपचा कोले कर जंग जमकर ग्रामिडों ने हंगामा किया है इस जोरान ग्रामिडों ये पुर्व विधायक राजित के पप्पु खां एवं अंचला अधिकारी रहुई विना थाना द्यक्ष सदर डियस्पी पर कई गंभीर आरूप भी लगाएं ग्रामिडों का कहना था कि धमौली सिहुली पत पर करीब आठ मा से उनकी जमीन पर कबजा कर लिया गया है जिसको लेकर नालंदा से लेकर पटना तक के कार्यालों का चकर लगा रहे हैं लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही है करते हैं करते हैं क्या बीबात क्या है विवाद करता है जन्मी ने लोग भापिया सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते हैं कल के बार आज सब्सक्राइब करते हैं कल समयते तो कोई आपका दावा सही है तो हटेगा ताकत नहीं है जबधेश- इन रोक परकब्जा करता, सब्सक्राइब करते हैं साइह सब्सक्राइब करुमिए माइं सब्सक्राइब, मजज़ सब्सक्राइब करेंगे का हो खबर रहतास से है जहां एक महिला की खाई में गेने से उसकी मौत हो गई थी जिसको लेकर परिश्णों वनवासियों ने वनवफाक के अधिकारियों पर हत्या और रेप के आरोप लगाए थे बता दे इस मामले को लेकर शुक्रवार को जन अधिकारी पार्ट पार्टी के सुप्रीम तोराब नियाजी के घर पर वनवासी महिला के परिश्णों से 20,000 मदद के रूप में दिया गया और सरकार से परिवार को मौाज़ा और सरकारी नौकरी दिलाने की मांग की गई इसलिए मैं बचन देता हूँ आपको जो भर कर्मिने मेरी बेकों के साथ बरकार करके भारा है और इस लक्षी को अलाब किया है मैं उसको छोड़ने कर अलाब नहीं हूँ इसलिए पिमत पर इसलिए अभी है रुकते छोड़े से ब्रेक के लिए बने रहे हमारे साथ देखते रहे प्राइम टीवी क्या आप घर बैठे कुछ खरीदना चाहते हैं क्या आप खोच रहे हैं विश्वसनी इस्टोर तो देर किस बात की अभी लॉग इन करें SKB Market.in SKB Market.in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ओनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेट फॉर्म है आपके SKB Market.in से अग तक 3 लाग से जादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चुके हैं हमारा उत्देश इना केवल उत्पात बेचना है बलकि आत्म निर्भर भारत का निर्भाव करना है हम अपनी इसेवा गतिविद्या यानी ओनलाइन व्यवसाय को अब अंतर राश्ट्रे स्तर पर पहुंचाने जा रहे हैं SKB Market.in शॉपिंग सुकून के साथ राजनिती से जुड़ी हर एक ख़बर पर होगी हमारी निज़र ना कोई शोर शराबा ना कोई एजिंडा जिमेदारों से करते हैं तीक है सवाल जनता के मुद्दो का रखते हैं खयाल हम पक्ष और वेपक्ष के बीच दिस्पक्ष खड़े हैं हम निस्पक्ष और नीडर्ता के साथ बात करते हैं हम क्योंकि प्राइम टीवी है हम ब्रेक के बाद स्वागात है आप सब का बढ़ते हैं ख़बर की और खबर सहरसा से है जहां पुलिस को बड़ी काम्यावी मिली है और पुलिस ने एंटे लिकर टास्फोर्स जिले में बड़ी कारेवाई करते हुए विदेशी शराब से लदे दो लक्षरी वाहनों को भी चप्ट किया है और साथ ही साथ दोनों वाहनों चालकों को भी गरफतार कर लिया जिसके बाद पुलिस ने गरफतार वाहन चालकों से पूछताच कर मामले की जाच में जुड़ गई है नौकेश्या के रास्ते से हमारे पस्तोपार सिविर होते हुए दो गाड़ी जो है जिस पर कि शराब बलदा हुआ है तो वो उजरने वाला है सुचना मिलने के बाद दिनों ने संपर्ट किया अनुमंदल पुलिस पदारी कारी से और उचेदिकारियों से मैडम से संपर्किया गया और फिर कार्योजना तुरंत बनाई गए कार्योजना बनाने के बाद यह अपने टीम को लेकर के इसकी सुचना फिरों मैं संबंदित पस्तपार पुलिस सीवर के परवारी मनिश कुमार जी को दी कि कुछ सुचना है प्राप्त हो रही है अवैद कादियों की फिर यह लोग अपने टीम के साथ राजमनी जी टिक्निकल सेल के टीम और कुछ इनके जो पुलिस के कर्मी है उनके साथ यह लोग वहाँ नरकर्टिया गंज सहोदरा मुख्य मार्क मास साइट लेने के करम में एक टैंपू अनियंतित होकर पलट गई घटना के पकड़ी टार धाला के पास की बताई जा रही है मिली जानकारी के अनुसार टैंपू में चालोग सवार थे जिनको आनन फानन में अनुमंडल अस्पताल में लाए गया चिकिसको ने एक युवक कुम्रत घोशित कर दिया है वहीं घाय लोग में एक इस्तिती भीर बताया जारी जिससे प्रात्मिक ओप्चार के बाद बेत्या रेफर कर दिया गया है वहीं सुचना पाकर पहुंचे पुलस ने शव को कबजे में लेकर आगे की कारिवाई में जुट गई है पेशेंट आ रहे हैं यहां सूट के बाहर गया वहां देखा कि एक एंपलेंस आके लगी टेंपू इसका आगे से शिजा पुटा हुआ था आके लगी तेंपू और महीश को छोड़के लोग भागे वहां से हम लोग ने आनंद पालन में पेशेंट के में चीफ कराया यहां इनका नाम चोकेलाम पॉषाद है वह गाउनाहा में प्लीश करवी है हम लोग ने उनको देखा वो भी काफी सीरियस है अबलड के वो मेंदिंग कर रहे थे लाधिस को ने कां से नाक से गलीरी मुलकी हो रही थी हम लोग ने उनका पुरत साथ में प्शार करते हुए हम पुलिस को बड़ी सफलता मिली है वहीं पुलिस अधिक्षक कांतेश कुमारमिश्री ने बताए कि उक्तु प्राप्त सूचना पर तत्वारित कारिवाई कर पुलिस अधिक्षक सा अनुमंडल पुलिस पदादिकारी रक्सॉल के निते तुमें एक टीम का गठन करते हुए अ जिसमें इस्पेक्टर अभे कुमार थाना देक्ष रामगडवा स्वाइप एंजीत पास्वान थाना देक्ष सुगावली थाना स्वाइप अधलेश कुमार और प्रबेशनल एसाई है अनुश कुमार सिंग सुगाली थाना तो इस टीम ने काफी को शलता पुरवक एक रिक किलो ग्राम और पांच कीलो बहत्र ग्राम चरस बरामत किया है तो लागतार यह दूसरी सफलता है इस पुरे टीव उपरेशन को लीड़ करें इसकी साब रक्सावल और काफी कुशलता पुरवक इस उपरेशन मों कम्प्लीट किया है और नशा के विरुद्ध हमारा यह अज कर लिए बिहार की खबरों में बस अतना ही देश उनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें प्राइम टीवी कि आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार क्या आप घर बैठे कुछ खड़ीदना चाहते हैं क्या आप खोच रहे हैं विश्वसनी इस्टोर तो देर किस बात की अभी लॉग इन करें SKB Market.in SKB Market.in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ओनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेट फॉर्म है आपके SKB Market.in से अग तक 3 लाग से जादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चके हैं हमारा उदेश इना केवल उत्पात बेचना है बलकि आत्म निर्भर भारत का निर्मार करना है हम अपनी इसेवा गतिविद्या यानी ओनलाइन व्यवसाय को अब अंतर राश्ट्रे स्तर पर पहुंचाने जा रहे है SKB Market.in शॉपिंग सुकून के साथ राजनीती से लेकर खेल के मैदान तक हॉलिवुड से लेकर बॉलिवुड तक अंतर राश्ट्री खबरों से लेकर व्यपार तक ऐसी खबरें जिन पर है हमारी बैनी नज़त पलपल बदलती देश और दुनिया की सौ बड़ी खबरें देखे हमारी खास बारिक्राव प्राइम शट्राइब